Hello everyone, welcome back to all about learning. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एकेटीयू का passing marks, जो फर्स्ट ईयर के btech के स्टूडेंट हैं उनका passing marks क्या होता है 2023 से, क्या होगा 2023 से passing marks, कि कितना नंबर पाएंगे तो पास होंगे और कितना नंबर पाएंगे तो कैरी ओवर लग जाएगा स्टूडेंट का पर सब्जेक्ट में। तो चलिए हम वही बात करने वाले हैं इस वीडियो में, लेकिन इससे पहले यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए हम देखते हैं जो 2023 यानी इस साल से पहले जो एकेटीयू का Semester exam होता था वो होता था आपका 100 नंबर का। 100 नंबर में से आपको 30 नंबर मिनिमम पास करने के लिए चाहिए होता था, लेकिन इसकी बात हम नहीं करेंगे, हम 2023 की बात करेंगे। passingmarks फ्रॉम 2023, जो 2023 से passing marks होने वाला है फर्स्ट ईयर btech का, वो हम देखने वाले हैं। तो देखिए दो एग्जाम होता है, प्रैक्टिक थ्योरी एग्जाम होता है और प्रैक्टिकल एग्जाम होता है। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं थ्योरी एग्जाम की। थ्योरी एग्जाम में आपका Semester exam जो होता है वो 70 नंबर का होता है, जिसमें से कम से कम आपको 21 नंबर लाने ही पड़ते हैं पास होने के लिए। उसके बाद अगर हम सेशनल की बात करें तो सेशनल में जो इंटरनल मार्क होता है, यानी इसको हम इंटरनल मार्क या फिर सेशनल मार्क भी कहते हैं, इस ये 30 नंबर का होता है। 30 नंबर में से कम से कम अगर आप यहाँ 21 पा रहे हैं तो कम से कम यहाँ पे 19 ज़रूरी होता है। अगर यहाँ पे बढ़ता है, 21 से ज़्यादा होता है तो यहाँ कम हो सकता है, लेकिन अगर यहाँ पे आप रिटन एग्जाम में, Semester exam रिटन एग्जाम में अगर 21 नंबर पाते हैं तो यहाँ पे इंटरनल, इंटरनल मार्क यानी सेशनल मार्क में कम से कम 19 नंबर चाहिए होता है, क्योंकि दोनों को मिलाकर कम से कम 40 नंबर चाहिए होता है थ्योरी एग्जाम को पास करने के लिए। लेकिन यहाँ पे मैंडेटरी होता है कि आप जो रिटन एग्जाम आपका Semester exam होता है उसमें कम से कम 21 नंबर आपको चाहिए होता है। अगर इसके बाद अगर हम प्रैक्टिकल एग्जाम की बात करें या फिर वाइवा कर सकते हैं इसको, तो इसमें आपका जो प्रैक्टिकल एग्जाम रिटन एग्जाम होता है वो 50 नंबर का होता है। जो रिटन एग्जाम होता है वो 50 नंबर का होता है, जिसमें से कम से कम आपको 25 नंबर चाहिए होता है। जो वाइवा वाइवा होता है आपका कॉलेज में, उ-, उस समय आपको जो 50 नंबर का होता है उसमें कम से कम 25 नंबर आपको चाहिए होता है। और उसके बाद अगर हम बात करें सेशनल, जो कि टीचर असेसमेंट होता है वो प्रैक्टिकल का वो 50 नंबर का होता है। अगर आप यहाँ पे 25 नंबर पा रहे हैं तो कम से कम यहाँ पे 15 नंबर चाहिए होता है, क्योंकि दोनों का कॉम्बिनेशन मिला के आपको 40 नंबर लाने पड़ते हैं प्रैक्टिकल एग्जाम में। लेकिन यहाँ पे 25 यानी 50%, 50 का 50% मैंडेटरी होता है और दोनों को मिला के 40% यानी 40 नंबर ज़रूरी होता है प्रैक्टिकल एग्जाम में। तो ये हुआ आपका passingmarks 2023 से btech फर्स्ट ईयर वालों का। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।